हेलो फ्रेंड्स, वेलकम आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल make design पे। तो ये हमारा photoshop का क्लास नंबर 21 है। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है फ्रेंड्स, वो हमारा मास्किंग का टॉपिक होने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम photoshop में मास्किंग का यूज करते हैं। तो मास्किंग को समझने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एक इमेज ओपन करके रखा हुआ है एंड इसी इमेज के हेल्प से हम समझेंगे कि आखिर मेरा मास्किंग क्या होता है एंड कैसे हम उसका यूज करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मास्किंग से मेरा यहाँ पे एक वर्ड निकल के आ रहा है मास्क। तो यदि मैं आप लोगों को मास्क का डेफिनेशन पूछूं तो आखिर क्या हो सकता है, मास्क का डेफिनेशन क्या है? तो आप लोगों को लग रहा होगा कि मास्क से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी पार्ट को हाइड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल सुपरमैन या फिर क्रिस हमारा मास्क पहना हुआ है तो उसका मास्क क्या कर रहा है कि उसके फेस को क्या कर रहा है ना, हाइड कर रहा है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। हाँ, तो बहुत कोई को यही लगता है कि मास्क का क्या काम है ना, मास्क के हेल्प से हम किसी भी पार्ट को क्या कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं, मास्क का हमारा एक नहीं, मास्क का हमारा दो काम है। चलिए समझते हैं कि आखिर ये दो कौन-कौन सा काम है। तो सबसे पहला काम कि मास्क के हेल्प से हम किसी भी पार्ट को हाइड कर सकते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल क्रिस मेरा क्या किया है, मास्क पहना है, तो वो क्या कर रहा है ना, उसके फेस को पहला काम उसका फेस को वो हाइड कर रहा है। एंड सेकंड काम वो क्या कर रहा है ना, वो उसके फेस को दिखा रहा है। जैसे कि वो जब मास्क पहना तो उसका आंख भी छुपा हुआ है क्या? नहीं, आंख तो दिख रहा है ना। उसका मुंह भी छुपा हुआ है क्या? नहीं, मुंह तो दिख रहा है ना। यानी कि आ, सिर्फ वो फेस को हाइड किया है बट आंख को वो दिखा रहा है, नाक को वो दिखा रहा है, उसका मुंह को वो दिखा रहा है, बट वो फेस को हाइड कर दिया। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि मास्क का हमारा दो काम, पहला इसके हेल्प से हम किसी भी पार्ट को हाइड कर सकते हैं या फिर इसके हेल्प से हम किसी भी पार्ट को दिखा सकते हैं। तो चलिए समझते हैं कि photoshop में हम कैसे मास्क का यूज करते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि मेरा मास्क है कहाँ पे। तो मास्क आपको मिलेगा लेयर्स के पैनल में। आ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा एक रेक्टेंगल है एंड उसमें एक आपको छोटा सा सर्कल नजर आ रहा होगा एंड यहाँ पे आपको लिखा हुआ रहा होगा ऐड अ मास्क। तो इसी के हेल्प से हम मास्क अप्लाई कर सकते हैं। तो इस मास्क का मेरा नाम क्या, photoshop में हमारा बहुत टाइप का मास्क होता है फ्रेंड्स, जो हम आप लोगों को आगे आने वाले क्लासेस में एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले इस मास्क को देखते हैं एंड इस मास्क का हमारा नाम क्या है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये हमारा कहाँ पे अवेलेबल है, तो ये हमारा लेयर पैनल में अवेलेबल है। ये मास्क हमारा कहाँ पे अवेलेबल है, तो ये मास्क हमारा लेयर पैनल में अवेलेबल है। तो इसलिए इस मास्क का हमारा नाम हो गया layer mask. Layer mask क्यों पड़ा, क्योंकि ये लेयर पैनल में अवेलेबल है। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो ये जो हमारा मास्क है फ्रेंड्स, इस मास्क का नाम क्या है, इस मास्क का नाम है layer mask.
अब आप लोगों को लग रहा होगा कि मास्क का यूज क्यों करते हैं, तो जैसा कि मैंने इरेजर के क्लासेस में आप लोगों को बताया था कि हम लाइफ में कभी भी इरेजर का यूज नहीं करते हैं। आ, क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि अगर एक बार इरेजर से हम किसी भी इमेज को इरेज कर देते हैं तो वो क्या करता है, उसके डेटा को वो रिमूव कर देता है, यानी कि डिलीट कर देता है। और जब आप उस फाइल को सेव करके दोबारा ओपन कीजिएगा और अगर आप सोचिएगा कि उस डेटा को हम वापस ले आए तो ये पॉसिबल नहीं है, वो डेटा मेरा डिलीट हो जाता है। बट मास्क में ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। मास्क में क्या होता है ना कि हम जब चाहें तब किसी भी डेटा को हाइड कर सकते हैं और जब चाहें तब हम उस डेटा को दोबारा वापस ला सकते हैं। जैसा कि चलिए हम देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ होगा ऐड अ मार्क्स, हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दो थंबनेल नजर आ रहा होगा। इससे पहले देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा एक थंबनेल था। आ, मैं इसके साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर दे रहा हूँ, तो हमें सिंपल फ्लाईआउट बटन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको लिखा हो रहा होगा पैनल ऑप्शन, हमें सिंपल इसके ऊपर जाना है एंड यहाँ से मैं इसका लार्ज चूज कर ले रहा हूँ फ्रेंड्स एंड सिंपल ओके के ऊपर हिट कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा वो जो थंबनेल है वो मेरा लार्ज हो गया। हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूँ ना तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दो थंबनेल नजर आ रहा होगा। पहला मेरा लेयर थंबनेल यानी मेरा वो इमेज का थंबनेल हो गया एंड सेकंड जो ये मेरा आया ना, ये दरअसल मेरा मार्क्स का थंबनेल आया। अब यहाँ पे देखिए आपको एक कलर नजर आ रहा होगा जो है मेरा व्हाइट। तो व्हाइट कलर यहाँ पे है, तो यहाँ से आप इंडिकेट कर सकते हैं कि अभी जो मेरा मार्क्स है ना, मार्क्स में मेरा कौन सा कलर है, व्हाइट। तो ये क्या कर रहा है ना, पूरा देखिए आपको ये दिखा रहा है, यानी ये तो आपको अभी लेयर नजर आ रहा है ना, लेकिन यदि मैं इस पे ब्लैक फेर देता हूँ ना सिंपल, जिसके आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे यूं ब्लैक ले रहा हूँ एंड यहाँ से हमें मार्क्स को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैं क्लिक करता हूँ ना तो एक छोटा सा मेरा एक बॉक्सेस नजर आ रहा है, जो अभी आप देख सकते हैं कि ये मेरा लेयर पे है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अब मेरा मार्क्स पे आ गया। तो अगर आप लेयर पे क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स तो ये सिंपल लेयर में ये मेरा ब्लैक कलर फील होगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को बता चुका है। सिंपल ब्रश के क्लासेस में ये सब मैंने आप लोगों को क्लियर किया था फ्रेंड्स। तो अगर मैं लेयर पे रहता हूँ एंड अगर ब्रश में यहाँ पे क्लिक मतलब फेरता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा सिंपल लेयर पे मेरा ये कलर फील कर रहा है। लेकिन यदि मैं मार्क्स वाले थंबनेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ ना एंड मार्क्स वाले थंबनेल को सिलेक्ट करके जब मैं यहाँ पे ब्लैक कलर को फिल करता हूँ ना फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे ये क्या कर रहा है ना, ये मेरा इमेज को हाइड कर रहा है। आ, मैंने अभी एक वर्ड यूज किया हाइड, मरना और बेहोश होना दोनों में अंतर है। जैसे कि अगर हम इमेज को डिलीट कर दिए तो वो मर गया, वो वापस नहीं आ सकता है। कंट्रोल जेड मेरा परमानेंट सोल्यूशन नहीं है फ्रेंड्स, ये मेरा टेम्पोररी सोल्यूशन है। तो एक बार अगर आप डिलीट कर दीजिएगा ना तो वो वापस नहीं आएगा, यानी वो मर गया। लेकिन अगर वो बेहोश हो चुका है ना तो पानी उनी छीट के उसको वापस ला सकते हैं। तो ठीक उसी प्रकार यहाँ पे मैं ये डिलीट नहीं हुआ है, ये मेरा हाइड हुआ है। तो यदि मैं यहाँ पे ब्लैक कलर फेरता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा हाइड हो रहा है। एंड जस्ट इसका अपोजिट यदि मैं फिर से यहाँ पे अगर मैं व्हाइट कलर फिल कर देता हूँ ना तो आप देख सकते हैं ये मेरा जो है ना फिर से यहाँ पे ये वापस आना स्टार्ट हो चुका है। आई होप आपको यहाँ पे ये समझ में आ रहा होगा।
तो सिंपल फ्रेंड्स यहाँ पे हमें याद कर लेना है कि यदि मार्क्स में मैं व्हाइट कलर फील करता हूँ ना तो ये क्या करता है ना, ये इमेज को वापस लाता है। एंड यदि मैं इस पे ब्लैक कलर फिल करता हूँ ना तो ये क्या करता है ना, ये इमेज को इरेज करता है, यानी कि हाइड करता है, यानी इमेज के पार्ट को ये क्या कर देता है, हाइड कर देता है। आई होप आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। नाउ फ्रेंड्स अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आ रहा होगा ना कि बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में आ रहा होगा कि सर यदि हम ब्लैक और व्हाइट को रिमूव करके कोई दूसरा कलर अगर हम यूज करेंगे तो क्या होगा। तो ये क्या करेगा ना, ये उसका ग्रे स्केल वैल्यू उठा लेगा। जैसे कि मैं यहाँ से कोई भी एक कलर ले ले रहा हूँ, जैसे कि ब्लू, एंड जब यहाँ पे मैं ब्लू लेता हूँ ना तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा ग्रे आ गया, यानी कि मार्क्स में सिर्फ दो कलर अवेलेबल है, एक ब्लैक और एक व्हाइट। दरअसल मेरा जो ब्लैक और व्हाइट है फ्रेंड्स, ये मेरा न्यूट्रल कलर कहलाता है। तो हमें सिंपल मार्क्स में सिर्फ दो कलर का यूज करना है, या फिर हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि हम मार्क्स में सिर्फ दो कलर का यूज कर सकते हैं, पहला ब्लैक और दूसरा व्हाइट। कोई अदर कलर लीजिएगा तो ग्रे आ जाएगा, एंड ग्रे में मेरा क्या होता है ना, तो ग्रे में मेरा ब्लैक का भी मिक्सर है और व्हाइट का भी मिक्सर है, यानी कि वो क्या करेगा, ये इमेज को दिखाएगा भी और रखेगा भी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको हल्का हल्का बूट नजर आ रहा होगा, तो ये पूरी तरीका से रिमूव नहीं किया है क्योंकि मैंने यहाँ पे ग्रे कलर फिल किया फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर फिल नहीं किया है। तो चलिए इसे समझने के लिए मैं, मैं यहाँ पे कुछ और इमेज को ओपन कर लेता हूँ एंड उस इमेज के हेल्प से चलिए हम इसे थोड़ा सा और क्लियर तरीके से समझते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें सिंपल फाइल के मेन्यू में जाना है एंड यहाँ से हम यहाँ पे कुछ इमेज ओपन कर ले रहे हैं, जैसे कि चलिए मैं डॉग वाला इमेज ही ओपन कर रहा हूँ। तो हमें सिंपल फ्रेंड्स यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो इस इमेज का बैकग्राउंड फ्रेंड्स मैंने मैजिक वॉन्ड टूल के हेल्प से रिमूव करके आप लोगों को बताया था, बट उस समय मैंने क्या किया था फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, फिर से मैं इसे सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। ये टॉलरेंस मेरा ज़्यादा है तो इसका टॉलरेंस को मैं यू कम कर दे रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं यू सिलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट आई प्रेस कर रहा हूँ फ्रेंड्स, जिससे मेरा सिलेक्शन इन्वर्स हो गया, और कंट्रोल जे प्रेस कर रहा हूँ। तो कंट्रोल जे प्रेस करने से ये क्या हुआ था ना कि ये मेरा एक अलग लेयर पे कॉपी आ गया था, बट कंट्रोल जे प्रेस करने से क्या हो रहा है ना कि इसका डेटा जो मेरा था स्काई, यानी इसका जो डेटा था ना वो मेरा डिलीट हो चुका है। तो इसलिए आज के बाद हम कभी भी कंट्रोल जे का यूज नहीं करेंगे, तो इस हम हमेशा मास्क का यूज करेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं कि यदि हमें इसका बैकग्राउंड को रिमूव करना है तो बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए हमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल लेके इसे यू फ्रेंड्स फेर के सिलेक्ट कर लेना है। एंड सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स हमें कुछ भी नहीं करना है, कंट्रोल जे इस सब हमको कुछ भी प्रेस नहीं करना है। हमें सिंपल ये जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि layer mask का ये जो मेरा आइकन है, हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करूंगा ना तो photoshop क्या करता है ना कि मेरा जो सिलेक्टेड पार्ट है ना उसमें ये ऑटोमेटिक व्हाइट कलर फिल कर देगा और जो मेरा डीसेलेक्ट वाला पार्ट है ना उसमें ये ब्लैक कलर फिल कर देगा। यानी कि देखिए ये क्या कर रहा है ना, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूं तो ये क्या कर रहा है, आप यहाँ पे थंबनेल्स में देख सकते हैं कि ये डॉग के ऊपर व्हाइट कलर फिल किया। और मैं अगर आपको थंबनेल्स को फुल स्क्रीन पे देखना हो फ्रेंड्स तो आप सिंपल अल्ट के हेल्प से इस थंबनेल के ऊपर क्लिक कीजिए। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ये फुल स्क्रीन में नजर आ रहा होगा, यानी कि पूरा कैनवास में आपको थंबनेल नजर आ रहा होगा। तो आप देख सकते हैं कि photoshop क्या किया, photoshop जो मेरा इमेज का सिलेक्टेड पार्ट था ना उसमें ये ऑटोमेटिक व्हाइट कलर फिल किया, यानी कि उसको photoshop को लगा कि जो पार्ट को हम सेलेक्ट किए ना उसको हम देखना चाह रहे हैं, रखना चाह रहे हैं, तो इसलिए ये क्या किया ना कि उसमें हमसे बिना पूछे ऑटोमेटिक व्हाइट कलर फिल कर दिया और जो पार्ट मेरा डीसिलेक्ट था ना वो क्या किया ना कि उसमें मेरा ब्लैक कलर फिल कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि ये जो भी किया बट मेरा बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे चुका है फ्रेंड्स। तो मैं फिर से अल्ट के साथ यहाँ पे क्लिक करके बैक आ जा रहा हूँ लेयर वाले थंबनेल में। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा ये जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो चुका है। एंड मास्क का एंड मास्क से बैकग्राउंड रिमूव करने का फायदा क्या हुआ कि ये डेटा मेरा डिलीट नहीं हुआ है। अब जब चाहें तब इसको वापस ला सकते हैं। यदि आप इसके ऊपर व्हाइट फेरिएगा तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा वापस आ रहा है, और यदि आप इस पर ब्लैक फेरिएगा, मैं यहाँ से यूँ स्वैप कर दे रहा हूँ फ्रेंड्स कुछ यूँ, एंड यदि आप इसे यूँ ब्लैक फेरिएगा तो ये जो मेरा डेटा है वो मेरा फिर से डिलीट हो चुका है, यानी कि हाइड हो चुका है। अगर डॉग भी मेरा हाइड हो गया फ्रेंड्स तो हमें कुछ भी नहीं करना, व्हाइट फेर के हमें फिर से डॉग को मैं यूँ वापस ला सकता हूँ। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको मास्क का यूज पता चल गया होगा कि इसका यूज हम कैसे करते हैं। तो चलिए मास्क का यूज करके हम कुछ बनाते हैं जिससे आप लोगों को प्रैक्टिस करने का कुछ मिल जाएगा एंड उसका प्रैक्टिस कीजिएगा फ्रेंड्स, वो मेरा बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल्स है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर मास्क का यूज करके हम क्या बना सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें दो इमेज ओपन करना है। तो मैंने वो इमेज सेव करके रखा हुआ है फ्रेंड्स। तो मैं सिंपल यहाँ से आप देख सकते हैं कि मेरा एक ये हैंड वाला इमेज हुआ, हमें सिंपल इसको ओपन कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मैंने इस हैंड का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव करके रखा हुआ है। तो आप लोग को भी ये बैकग्राउंड रिमूव कर लेना है। अब बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है फ्रेंड्स, ये आप लोगों को टफ नहीं लगना चाहिए। बैकग्राउंड रिमूव करते समय हम हमेशा मास्क का यूज करेंगे एंड मास्क के हेल्प से हम बैकग्राउंड को रिमूव करेंगे। तो हमें सिंपल इस इमेज को ओपन कर लेना है एंड इस इमेज को फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म कर दे रहा हूँ। तो हमें simple control plus T press करना है एंड यहाँ से इसे यू हमें ट्रांसफॉर्म कर देना है। मैं इसे फ्रेंड्स यू रख दे रहा हूँ एंड इसे उठा के हमें यहाँ पे ऐसे रख देना है एंड हमें सिंपल ओके के ऊपर हिट कर देना है। यहाँ से फ्रेंड्स हमें एक लेयर लेना है एंड इस लेयर को हमें नीचे रखना है एंड नीचे चलिए हम कोई कलर फिल कर देते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ से कोई एक कलर ले ले रहा हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि मैं यहाँ से ये वाला कलर फिल कर रहा हूँ। हमें सिंपल ओके कर देना है एंड अल्ट बैक स्पेस के हेल्प से मैं इसके नीचे ये कलर यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ। आई होप फ्रेंड्स कि आपको यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। नाउ फ्रेंड्स अब हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें एक और इमेज ओपन करना है। तो इसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, सिंपल फाइल में जाना है एंड यहाँ से हमें ओपन करना है ये वाला इमेज एंड सिंपल इसे मैं यहाँ से यू ओपन कर ले रहा हूँ। ना फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं कि ये इमेज हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब हमें क्या करना है ना, इस इमेज के फेस को लासो टूल के हेल्प से कट कर लेना है। तो मैं यूँ इसके फेस को फ्रेंड्स लासो टूल के हेल्प से यहाँ पे यूँ ऐसे कट कर ले रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मेरा ऐसे सिलेक्ट हो चुका है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, इस पार्ट को कंट्रोल सी से कॉपी करना है एंड आ जाना है अपने इस इमेज में, यानी कि यहाँ पे सॉरी इसमें आ जाना है। आ, उस पार्ट को मैंने जो कॉपी किया था फ्रेंड्स एंड उसी पार्ट को मैं यहाँ पे कंट्रोल बी से पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा यहाँ पे आ चुका है। नाउ फ्रेंड्स अब हमें इसको थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करना है। तो ट्रांसफॉर्म करने से पहले हमें क्या करना है, इसको ओपेसिटी को थोड़ा सा डाउन कर देना है, जिसे हम इसे आराम से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो सिंपल कंट्रोल प्लस टी के हेल्प से हम इसे ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। एंड मैं राइट क्लिक करके फ्रेंड्स इसे फ्लिप कर रहा हूँ। हमें सिंपल राइट क्लिक करके यू फ्लिप कर देना है। एंड फ्लिप करके मैं इसे थोड़ा सा यू ऐसे कॉर्नर्स में जाके मैं इसे यू रोटेट कर रहा हूँ फ्रेंड्स। एंड यहाँ पे लाके हमको क्या करना है ना, फिट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये मेरा हैंड में क्या हो रहा है ना, कुछ यू यहाँ पे ऐसे ये मेरा फिट हो चुका है। एंड हमें सिंपल ओके के ऊपर हिट कर देना है। ना फ्रेंड्स अब हमें कुछ भी नहीं करना, इसके ओपेसिटी को फिर से इंक्रीज कर देना है। अब फ्रेंड्स हमें आना है नीचे वाले लेयर में, यानी कि ये हैंड वाले लेयर में। एंड इस लेयर में हमें यहाँ पे अप्लाई करना है layer mask. तो हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरा यहाँ पे layer mask अप्लाई हो चुका है। एंड यहाँ से ब्रश को पिक करना है। एंड यहाँ से हमें सिंपल ब्लैक कलर लेना है। फ्लो मैं अभी 100% ही रख रहा हूँ। एंड सिंपल यहाँ से हमें इस पार्ट को ऐसे रिमूव कर देना है। तो ये डेटा मेरा डिलीट नहीं हुआ फ्रेंड्स, ये डेटा मेरा हाइड हुआ है। नाउ फ्रेंड्स अब हमें आ जाना है ऊपर वाले लेयर में। एंड यहाँ पे भी हमें अप्लाई करना है layer mask. क्या अप्लाई करना है? Layer mask. एंड इस बार फ्रेंड्स मैं फ्लो को थोड़ा सा कम कर दे रहा हूँ। मैं इसका आ, कुछ इतना फ्लो रख रहा हूँ फ्रेंड्स। एंड इस बार फ्रेंड्स हमें कुछ भी नहीं करना है। साइड साइड से ब्रश को थोड़ा सा मैं छोटा कर ले रहा हूँ फ्रेंड्स। एंड साइड साइड से हमें यूं थोड़ा सा इरेज कर देना है। आ, मैं जैसे ही साइड साइड से यूं इरेज करता हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा हमें ज़्यादा इरेज करना पड़ेगा। मैं यूं इरेज कर दे रहा हूँ। एंड साइड साइड से फ्रेंड्स हमें यहाँ पे यूं ऐसे इरेज कर देना है। फ्लो अगर आप चाहें तो थोड़ा सा और इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे यूं इतना बढ़ा दे रहा हूँ। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो मेरा डेटा है वो मेरा हाइड होना स्टार्ट हो चुका है। हमें सिंपल इसे यूं हाइड कर देना है एंड यहाँ पे यूं इरेज कर देना। फ्लो कम करने से फ्रेंड्स मेरा हुआ क्या, तो फ्लो कम करने से कुछ भी नहीं हुआ। आ, मेरा ये जो इमेज है ना, इसका जो हार्डनेस है वो मेरा थोड़ा सा कम हो गया, जिसके कारण ये मेरा ब्लेंड हो गया। जिसके आप देख सकते हैं कि ये मेरा आपस में क्या हो जाएगा ना, ब्लेंड हो जाएगा। ये थोड़ा सा फेदर टाइप का लुक आ गया फ्लो कम करने से। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हमें इसके नीचे शैडो रखना है फ्रेंड्स। शैडो रखने से थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक देगा। तो हमें सिंपल इसे थोड़ा सा यू इंक्रीज कर दे रहा हूँ। एंड यहाँ से मैं ये वाला लेयर को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। एंड यहाँ पे हमें न्यू लेयर लेना है। तो मैं जैसे ही न्यू लेयर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा एक ट्रांसपेरेंट लेयर आ चुका है। एंड इस बार हमें लेना है ब्रश एंड यहाँ पे कलर रखना है ब्लैक एंड ब्रश का जो हार्डनेस है फ्रेंड्स वो हमें कम रखना है एंड फ्लो हमें यहाँ से थोड़ा सा यू हंड्रेड परसेंट में कर दे रहा हूँ या फिर 96 भी मैं यू रहने दे रहा हूँ फ्रेंड्स। एंड हमें कुछ भी नहीं करना, साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करना है और यहाँ पे वन बार यू क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये आ तो गया बट रियलिस्टिक नहीं लग रहा है, तो इसके लिए मैं कंट्रोल प्लस टी प्रेस कर रहा हूँ एंड शिफ्ट के हेल्प से फ्रेंड्स मैं इसे यू टर्न कर रहा हूँ शिफ्ट के हेल्प से। एंड इसे फ्रेंड्स उठा के मैं यहाँ पे यू रख दे रहा हूँ एंड इसका ओपेसिटी फ्रेंड्स मैं यू कम कर दे रहा हूँ कुछ इतना एंड इसे थोड़ा सा और मैं ऊपर यहाँ पे ऐसे रख दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मास्क का यूज करके मैंने ये ट्यूटोरियल तैयार कर लिया है। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। इसके बावजूद भी यदि किसी को डाउट है तो आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं या फिर मुझे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स तो इसे लाइक कर लीजिए एंड जल्दी से जल्दी चैनल को subscribe कर लीजिए जिससे आपका photoshop का एक भी वीडियो मिस न हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।